छोटा सा दिखने वाला दीमक बड़े से बड़े और मजबूत फर्नीचर को भी खराब कर देता है। बरसात के मौसम में नमी का होना तो लाजमी है। ऐसे में ज़्यादातर लोगों की ये शिकायत रहती है कि घर में मौजूद लकड़ी में दीमक लग गई। दरअसल दीमक तभी लगती है जब मौसम में नमी हो। नमी का माहौल दीमक पनपने के अनुकूल होता है। ऐसे में बरसात के मौसम में अगर घर के अंदर थोड़ी सी भी नमी हुई तो खिड़की, दरवाज़ों या फिर लकड़ी से बने किसी भी सामान में दीमक लग जाता है। अगर समय रहते ही दीमक को कंट्रोल नहीं किया जाए तो धीरे धीरे ये लकड़ी के सभी सामानों को अंदर से खोखला कर देती है। ऐसे में आपको इस वीडियो में बताने जा रहे हैं कुछ घरेलू उपाय जिसे अपनाकर आप दीमक को दूर भगा सकते हैं। तो पहला तरीका है जिसमें आपको इस्तेमाल करना है विनेगर यानी कि सिरके का। विनेगर घर की साफ सफाई में बहुत ही काम आता है। इससे ना सिर्फ किचन के रैक को या फिर गंदगी को साफ किया जाता है, बल्कि दीमक को मारने में भी बहुत उपयोगी है। इसके लिए आपको करना क्या है, आधा चम्मच विनेगर लेना है, उसमें दो नींबू के रस मिलाने हैं और उसके लिए आपको जो है एक लिक्विड तैयार करना है। अब क्या करना है, इसको गर्म पानी में मिलाकर एक स्प्रे बॉटल तैयार कर लेना है और इसका छिड़काव तब तक करना है जब तक कि दीमक ख़त्म नहीं हो जाता। तो वही दूसरा तरीका है और बहुत ही बेहतरीन तरीका है जिसमें आप इस्तेमाल कर सकते हैं नीम का तेल या फिर नीम का रस। अगर आपके घर में मौजूद लकड़ी के किसी भी सामान में दीमक लग गया है तो आप नीम के तेल का इस्तेमाल कर सकते हैं। बस आप एक कॉटन का टुकड़ा लीजिए, उसमें नीम का तेल लगाएं और जहां पर भी दीमक लगा हो वहां पर कॉटन की सहायता से उस तेल को लगा दें। कुछ दिन में आप देखेंगे कि दीमक अपने आप ही ख़त्म हो जाएगा। आप चाहें तो नीम के तेल की जगह नीम की पत्तियों के रस का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो अगला तरीका है जिसमें आप इस्तेमाल करेंगे नमक और गर्म पानी का। नमक और गर्म पानी का कॉम्बिनेशन भी दीमक को ख़त्म करने में असरदार है। इसके लिए बस आपको एक कप पानी को गर्म कर लेना है, उसमें एक कप नमक डाल देना है। अब स्प्रे वाली बोतल में भरकर इसको वहाँ छिड़काव करना है जहाँ पर दीमक हो। कुछ ही दिनों में आपको इसका असर दिखने लगेगा। तो अगला तरीका है लाल मिर्च पाउडर। लाल मिर्च पाउडर भी दीमक को ख़त्म करने में काफ़ी असरदार है। इसके लिए जहाँ पर भी दीमक है वहाँ पर लाल मिर्च पाउडर को भर दीजिए, इससे दीमक अपने आप ही ख़त्म हो जाएंगे। तो नेक्स्ट तरीका है जिसमें आप इस्तेमाल कर सकते हैं बोरेक्स पाउडर का। सोडियम बोरेट को आमतौर पर बोरेक्स पाउडर के रूप में भी बेचा जाता है। ये कपड़े साफ करने के अलावा दीमक को मारने में भी बहुत कारगर है। आप दीमक वाली जगह पर इस पाउडर को छिड़क सकते हैं या फिर इसे पानी में मिलाकर उस जगह पर स्प्रे कर सकते हैं। तो इनमें से कोई भी तरीका आप इस्तेमाल करके अपने घर में आपके जो भी फर्नीचर में दीमक हो रहे हैं उससे आसानी से छुटकारा पा सकते हैं।